परम सन्मानियो गुरूरू गुरू खाल्सा सा संगजी वाहिगुरू जी का खाल्सा वाहिगुरू जी की फत्य सच्चे पाशा तानिशिर गुरू गोविन सिंग साहब जी महराज एक मुसल्मान फकीर सयद वैमीनू मिले सां ए फकीर छत्याने पेंड़ दे सां ते बहुत करनी वाले होई सां एना उपर सूफी मत दा बहुत वड़ा असर सी दिवान गी विच तो ले ते काफियां गौँदे रेंदे सां जाद कदे सैस वाहि कोई बचन करदन दे ता ओह बचन हमेशा सचा हो जानता एस तरह इलाके विच सैयद व्यमी दा बड़ा सतकार सी हिंदू ते मुसल्मान एसकोलों डरदे सां ते एदे बहुत सारे मुरीद सां एक वार आख दे हन के किसे अधखड इस्त्री ने एनानू दोध पड़ाया दोध प्योण दे नाड़ ही ओने एवी बेंती करदती के उसनू पुतर दी इच्छा है ओह नपुती जा रही है फकीर ने सै सुबाही बचन कीता पुतर खोदाने पुतर नी देता अच्छा उसनू ख्याल नी रहा होएगा होनो हो जरूर तेनू पुतर दवेगा बहुत वड़ा वर्याम पुतर होएगा इस्त्री ने कारजा के अपने पती नाल गल कीती ते बहुत परसान होई पुझ समापा के फकीर दे बचन सचे हो गए पूरे साल पिछों माई देकर उतर हो गया उसने सारे इलाके विच पीर दी उस्तती दा टंडोरा पेट दता फकीर जाद साथगुरु जीनू मिलेया ता साथगुरु जी दा चेहरे दा नूर देखके बड़ा हैरान होया जाद साथगुरु जी दा नूर देख देखके राज गया ता साथगुरु जी दा उसने जीवन इतिहास सुनेया जोद इतिहाद सुन चुका ता उसने सिंगादी रेनी बेनी वेखी उसनों हर आंग विच कुछ ना कुछ चंगा दिसया ऐसा चंगा के ओह दिवाना हो गया सुते ते जागदे होए उसनों उसने हिर्दे विचों अवाज ओन लगी साथगुरु नानक देव जी दी गुर गदी प्यार दी गदी है शान्ती ते सच राजवली गदी है इस विच मजभदा त्वसब नहीं इनसान नो इनसान समझा जानता है एक खुदा अकाल पुर्ख दी ही इस विच पूजा है सारे पाई पाई हन कबर मडी पत्थर बोत तादक किसे वस्तूदी पूजा नहीं जिदर देखो मेलते सांज है जीवन विच खेड़ा है पै हमदर्दी है उच्चा उठण दी तांग है यो सेयद वैं विच फास गया उस दा जीवन बेडा डोलदा जान्दा सी ओ एक मोड उते जाके खड़ोता जितों सिखी देरावल रस्ता मुड़दा सी ओ सोजदा रहा के ओ की करे ओ सचे पाशा तानशीरी गुरु गोविन सिंग साहब जीदे चरना विच पहुँच गया उसने बेंती कर देया हुया दि आत्मा दिवानी हो गई है जिमें ससी उन्नों पिछे व्याकूल सी एसे तरह मेरी आत्मा तडफ रही है ए चैन नहीं कर दी इसनों शांती बक्षो दाता जी मेहर करो सद्गुर जी उस दे मनों पावानों समझ गए उस दे जीवन नों ताड़ गए पर सहभा ने जो कोई सम समझा सी उसनों परगट ना किता ओना ने पुछया सदा मस्त रैण वाले करामाती फकीर नों एनी बेचैनी क्यों है कि मुर्षद जेते नहीं रख्या सैयद व्यमी ने कहा मुर्षद पहला मुर्षद ता पोल गया उनता नमा प्रीतम टोलया है नमे प्रीतम दी तस्वीर ह बस जेत व्यकुल है ए सुन वासते के प्रीतम आख दवे प्यार परवान होया सैयद व्यमी दे एह दिल दी अवास सी साद्गुर जी ने पुछया पाव की सैयद व्यमी बोलया दाता मैं सिख बनना जोंदा हां मैंनू अम्रत शिका के सिंग मना लो ते पूरा त्यार बर त आबे है यादी लोड है बक्षो दया करो दीन दयाल सरब के दाते कलगियां वड़े पिता जी दयालू किरपालू महराज जी मैंनू बक्षो मैंनू अम्रत दी दात बक्षो सेद वैमी दे बचन सुनके ते सिख बननवास ते सची तड़भ देखके सादगुर जी ने पाईमान सिंग नू हुकम कीता के सेद वैमी नू अम्रत शिका दिता जाए पाईमान सिंग जी ने सदगुरां दे खुकम दी पालना कीती ओसे समय अम्रत त्यार कीता गया और भी अम्रत अभी लाखी सन ओनानू भी नाल गळा के अम्रत पान कराया गया अम्रत शकन तो पिछों पहला नाम बदलना बहुत जरूरी है इस वास्ते सेद वैमी दा सिंग नाम पाई अजमेर सिंग जी रख्या गया ओसमें बहुत ही खुशियां मनाईयां गईयां लखी जंगल दी एक वड़ी इतिहासी कटना सी कि एक मुसल्मान फकीर ने अम्रत शक्या फकीर भी ओहो जड़ा करा माती ते खुदानू प्यारा सी जड़ो एक अबर सारे बारे विच सुनी गई के सेद वैमी ने अम्रत पान कर लिया है ओपाई अजमेर सिंग नाम दा सिंग हो गया है ता लोकाँ दे मना उते बहुत चंगा असर पया जेड़े हिंदू सुल्तानिय सन ओ सिंग सजन वास्ते वहीरां कातके लखी जंगलवल आ गए साहिब शिरिगुर गोविन सिंग जीने सारे नूं अम्र शकाया ते त्यार बर त्यार सिंग बन दे गए ज़ो साथगुरुजी लखी जंगल विट सन ओधों सारा मालवा शाही फोजां तो खाली हो गया किसे पासियों भी कंसो ना आई के शाही फोज दे आउन दा खत्रा है चारे पासे अमन हो गया दूर दूर तक खबरां पोज गई हैं के साद्गुरु जी मालवे विच विच्च रहे हैं। ओना दे दर्शन करनवाले मालवे विच्च चले जान। लखी जंगल नू निहाल करके साद्गुरु इलाके विच तरम परचार करन लगे। तरम परचार वल बोता ते आंदेन दा पाव एसी के सिंगा दी गिंती जो काट गई है ओ दूसरे लोकां दे मना उते असर ना पावे के साद्गुरु नानक देव जी दी सिख़्ी काट रह ही है सिख़्ी तरम दे दुश्मन हिंदू ते मुस्लमान उश्यार ना हो जान लखी जंगल दे नेडे पिंडा विच परचार करन पिछों साद्गुरु जी दूर दे पिंडा वाल वदे ते होन आवदा परताब बहुत सी कोडे सेवक बैल गडियां तंबू ते लंगर दे बरतन आदक समान बहुत ही कठा हो गया सी साद्गुरु जी दा लिबास भी चंगा सी कीम्ती चोडा साद्गुरु जी ने पाया होया सी ते साहे ब चलदे चलदे पाई के कोड पुझे पाई दा कोट, पाई पगतु दा नगर सी ओठों दे वसनीका ने बहुत सेवा किती ओठों दे शाहुकारां दे चेत्वे चाया के ओठों साथगुर जी दा पंडारा करन ओना दा मुख्या साथगुर जी दे पास आया ते पास आके गैन लगा साथगुर जी असी बंद्यां दी इच्छा है के आपनों संगत समेथ परशादा चकाया जावे सो हुकम करो ताँ परशाद त्यार करिए साथगुर जी ने उत्तर जिता परशाद शकन विच कोई टेल नहीं है पर जे कर तुसी अमरज चके त्यार बर त्यार सेंग साथ जाओ ताँ असी चौदे हाँ के तुसी अमरज चको अमरज चकन दे नाग तो अड़ा तान मान ते कार पवित्तर हो जाएगा साथगुर नानक देव जी आप ते किरपा करनगे सारिया मनो काम नामा तो अड़िया पूरण होन गिया सुल्तानिया दे करा तो असी परशाद नहीं चकना साथगुर जी दे ए बचन सुनके शाहुकार मुखिया सोची पै गया उसने कहा महराज मै करों होआमा करद्या आते नालदे शाहुकारानू पोच्छा मा के की ओहो अम्रशकन नू ते आरहन मैं इकला है थे हां करजा मा जे ओहो नामनन फेर मेनू चुठा होना पवेगा हे दाता जी असा ते दयार रखनी मैं कोई कूड नी कह रहा साहिब उस दी अकल ते परसान होय ते ओना ने बचन किता ठीक है जेडा कारे सोज विचार की किता जाए ओहो ही चंगा होंदा है तुसी कार जाओ कारदे सारे परवार के ए सवाल रखके हल कर लो फिर आ जाना असी तुसा लोका ते परसान हा कोई विचार ना करना सादगुरुजी दे चरना ते नमस्कार करके शाहुकार मुखिया अपने कारणू चला गया ते कारपोज के उसने सारा परवार इकठा कीता सारे पंग बन के बठा के आख्या सादगुरुजी परशाद शकनुता त्यार हन पारोहो आख्देहान के सारे कारदेजी पहला सिखिनु तारन करो अमरज शको फिर तुसादे परशाद शकांगे क्योंके तुसी सुल्तानिय हो कबर मडी दे पुजारी हो तुसादे हत्थों परशाद नहीं शक सकदे मुखे दिया एक अला सूनके मर्द ता मन गे पर इस्त्रियां पांच पत्थर चोके पईया ओना ने रोडा पाद ता के कदे पीर दी मनत नहीं छटनी जे सिखिनु तारन कर लेया ता पीर सब कुछ नस्ट कर देगा पीर जी ने अनेका नू इस्तरा नस्ट कीता है एस्तरा हो डर्दियां सन एस्तरा सारा देन चर्चा होंदी रही आखेर माईयानू हत्यार सुटने पई मुखिया अपने प्रावानू नाड लेके साथ गुरुजी दी शरण आया साबने फैसला सुना जत्ता के ओ अम्रज छकन नू त्यार हन ओसे विले पाई गुर्बक सेंग जी ते पाई मान सेंग जी ने होर सिंगा नू नाड लेके अम्रज त्यार किता ते शाहू कारानू अम्रज छकाया ओना दे मुख्यां दे नाम रंगी कुमी सी ओना दे मुड नाम एहो ही रहे रंगी सेंग ते कुमी सेंग बाकी दे परवार दे नाम बदल दते एक पासे अमरत त्यार होंदा रहा ते दूसरे पासे गुरु का लंगर उस देन दे गुरु दे लंगर दा खर्च ओना शाहु कारांदा सी साथ गुरु सचे पाशा तानिशिर गुरु गुविन सेंग जी ने परशा चकया ते ओना नो निहाल किता एना शाहु कारा ने सिखी परचार विच बहुत सहयता किती साथ संगर जी इस परकार साथ गुरु सचे पाशा तानिशिर गुरु गुविन सेंग साहब जी मारा जी ने लखी जंगल खालसा विच जो के बठंडा दे कोले है बहुत सिखी दा परचार कीता ते बहुत प्राणिया नू अम्रच का है हो या पुला चुका दी खेमा बक्षणी जी दास नू आग्या देओ वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते